गुड मॉर्निंग बच्चों। आ, मैं Dr. Shudha mittal. आज का अपना टॉपिक है संगठन की प्रक्रिया, प्रोसेस ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। पिछले आ, वीडियो में अपन ने संगठन का महत्व, एक अच्छे संगठन के आवश्यक तत्वों के बारे में अध्ययन किया। अब अपन देखते हैं कि संगठन बनाने की एक क्या निश्चित प्रक्रिया है, क्या प्रोसेस है, क्योंकि जब हम कोई भी कार्य करते हैं तो एक निश्चित प्रक्रिया से ही पूरा करते हैं ताकि वो एक अच्छा कार्य बन सके। तो संगठन की भी एक प्रक्रिया है। आ, संगठन के निर्माण के लिए कुछ आवश्यक स्टेप, कदम हमें लेने होते हैं। उस संगठन की प्रक्रिया के अंतर्गत पहला चरण यानी पहला स्टेप है उद्देश्यों का निर्धारण करना, डिटर्मिनेशन ऑफ ऑब्जेक्टिव्स। संगठन की प्रक्रिया में सबसे पहले संस्था के उद्देश्यों का निर्धारण किया जाता है, क्योंकि संगठन के उद्देश्य संगठन के उद्देश्य नीतियों और व्यूह रचना के आधार पर कार्य करता है। तो जैसे कि ब्रेच ने भी कहा है कि संगठन का मुख्य उद्देश्य प्रबंध प्रक्रिया का उपविभाजन करना है ताकि योजनाओं का क्रियान्वयन किया जा सके। इस प्रकार जो उद्देश्य निर्धारित किए गए हैं तो प्रबंधक एवं कर्मचारियों के लिए वो मार्गदर्शन का कार्य करते हैं। सेकंड स्टेप है क्रियाओं का निर्धारण करना, डिटर्मिनेशन ऑफ एक्टिविटी। किसी भी संस्था के अंतर्गत या उपक्रम के उद्देश्यों की पूर्ति करने के लिए विभिन्न प्रकार की क्रियाओं का निर्धारण किया जाता है। तो संगठन की प्रक्रिया का दूसरा कदम क्या है? क्रियाओं का निर्धारण करना, उन कौन-कौन से कार्य संगठन में किए जाएंगे। इसके अंतर्गत संपूर्ण प्रबंधकीय एवं क्रियात्मक कार्य छोटे-छोटे कार्यों के अंतर्गत यानी उप क्रियाओं में विभाजित किए जाते हैं और उन कार्य की प्रकृति, उद्देश्य एवं उनमें निहित दायित्वों को ध्यान में रखकर विभाजित किया जाता है। जैसे उत्पादन, क्रय विक्रय, वित्त, विज्ञापन और लेखा कार्य आदि हो सकते हैं। थर्ड स्टेप है क्रियाओं का समूहीकरण, ग्रुपिंग ऑफ एक्टिविटीज़। संगठन प्रक्रिया के आवश्यक जो चरण हैं, कदम हैं, उन आवश्यक कदमों में क्रियाओं का निर्धारण, वर्गीकरण करने के पश्चात इनका श्रेणी या समूहीकरण किया जाता है। तो इसके लिए समान प्रकृति एवं परस्पर संबंधित क्रियाओं को एक श्रेणी में रखा जाता है। जैसे विक्रय बाजार, विक्रय बाजार अनुसंधान, विज्ञापन, पैकिंग या प्रमोशनल टेक्निक्स, विक्रय प्रशिक्षण आदि हो सकते हैं। तो इसी प्रकार अन्य क्रियाओं की अन्य श्रेणियाँ बनाई जा सकती हैं और इस प्रकार क्रियाओं का समूहीकरण, ग्रुपिंग करके विभिन्न विभागों और उप विभागों की स्थापना की जाती है। नेक्स्ट स्टेप है कार्य सौंपना, असाइनिंग ड्यूटीज़। समस्त क्रियाओं का समूहीकरण करने के पश्चात संगठन के विभिन्न व्यक्तियों में उनकी रुचि, ज्ञान, योग्यता और उनकी जो क्षमता है, उनके अनुभव हैं, उनको ध्यान में रखकर उनके कर्तव्य और दायित्व उनको सौंप दिए जाते हैं, सौंप दिए जाते हैं। और यह कार्य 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 विश्लेषण यानी जॉब एनालिसिस और जॉब डिस्क्रिप्शन, कार्य विवरण के आधार पर प्रत्येक कार्य के लिए योग्य व्यक्ति का चयन किया जाता है ताकि कार्य कार्यकुशलता से किया जा सके। नेक्स्ट स्टेप है अधिकारों का प्रत्यायोजन, डेलीगेशन ऑफ अथॉरिटी। संगठन के विभिन्न व्यक्तियों को उनके कर्तव्य और दायित्व को सौंपने के पश्चात कार्यों का सुचारू रूप से निष्पादन करने के लिए अधिकारों का प्रत्यायोजन करना आवश्यक होता है। कार्यों का प्रत्यायोजन से तात्पर्य है कि अधीनस्थों को यानी विभिन्न कर, कर्मचारियों को जो कार्य उन्हें दिए जाने हैं तो उन कार्यों को उन्हें सौंपना, उनको प्रत्यायोजित करना। लेकिन यहाँ पे ये बात ध्यान में रखी जानी चाहिए कि दायित्वों के अनुरूप ही अधिकारों का प्रत्यायोजन या जो उनके अधिकार हैं उनको सौंप सौंपा जाए ताकि दायित्वों को पूरा करने में कठिनाइयों का सामना नहीं करना पड़े। तो संगठन के सभी व्यक्तियों को दायित्वों के अनुरूपी अधिकारों का प्रत्यायोजन करना चाहिए। नेक्स्ट स्टेप है संबंधों का निर्धारण, डिटरमाइनिंग रिलेशनशिप्स। संगठन की प्रक्रिया के इस चरण में, इस कदम में विभिन्न कार्य विभिन्न कार्य क्रियाएं, विभाग, उप विभाग, समूह और व्यक्ति, संस्था के उद्देश्य और संसाधनों के मध्य संतुलन और संबंधों को स्थापित किया जाता है। लेकिन इसमें प्रत्येक व्यक्ति को संपूर्ण संगठन के रूप में उसके स्थान यानी प्लेस, विभाग, पदाधिकारियों के साथ संबंध, स्थापित संबंध, उत्तरदायित्व, वह किसके प्रति उत्तरदायी होगा आदि से अवगत कराना चाहिए ताकि उपक्रम की क्रियाओं का न केवल सही संचालन होगा बल्कि आदेश की श्रृंखला और प्रबंध की क्रमबद्धता का अनुसरण भी किया जा सकेगा। सेवन स्टेप है संसाधनों का आवंटन। संगठन की प्रक्रिया का ये अंतिम चरण माना जाता है। इस अंतिम कदम में उपक्रम में उपलब्ध भौतिक एवं मानवीय संसाधनों का आवंटन संगठन के सभी स्तरों पर किया जाता है ताकि संस्था के उद्देश्यों की प्राप्ति हो सके।
तो संगठन की प्रक्रिया को इन सात चरणों के अंतर्गत पूरा किया जाता है और एक संगठन का निर्माण सफलतापूर्वक किया जाता है। अब इसके बाद हम पढ़ेंगे संगठन की विचारधाराएँ। धन्यवाद।